Hello everyone and welcome to my channel creative housewife. आज के वीडियो में हम एक सिंपल सी साड़ी में थोड़ी सी क्रिएटिविटी करके उसे डिज़ाइनर लुक कैसे दे सकते हैं या फिर उसे और सुंदर कैसे बना सकते हैं वो देखेंगे। ये बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी भी हो जाता है। तो ये मेरी सिंपल नेट की साड़ी है जिसमें कि ये छोटे छोटे बीड्स लगे हुए हैं। वैसे तो ये साड़ी बहुत सुंदर है, लेकिन जैसा कि आप देख रहे हो इसमें ये बीड्स लगे हैं, लेकिन उसके अलावा इसमें बॉर्डर का कोई लुक नहीं आ रहा है। तो इसमें बॉर्डर का लुक देने के लिए, इसे थोड़ा सा और सुंदर बनाने के लिए मैंने ये देखिए लेस ली है। ये देखिए बीड्स लेस है, इस पर छोटे छोटे ये बीड्स लगे हुए हैं, छोटे छोटे मोती लगे हुए हैं। और ज़रूरी नहीं कि आप इसी तरह कोई बीड्स लेस लें, आप कोई भी चौड़ा बॉर्डर या जो पसंद आए वो लेस आप ले सकते हैं। तो अब इसको देखते हैं हम कैसे लगाएंगे। देखिए ये मेरी साड़ी है, तो ये साड़ी का एक हिस्सा है ये वाला, और इसकी दूसरी तरफ लास्ट किनारे पे, दूसरे किनारे पे ये जो है हमारी साड़ी का आंचल है ये वाला। तो इसे हम अभी रहने देते हैं। और देखिए जो हमारा एक हिस्सा, जो पहला हमारा हिस्सा है, इसमें ये वाला एरिया, देखिए ये वाला एरिया वो ये है जो हमारी एड़ी के पास आता है, जो हमारे पैरों के पास आता है। तो यहाँ पे हम अपनी लेस को लगाएंगे। देखिए कितना छोड़ते हुए इस तरीके से आप हाथ से भी नाप नाप सकते हैं, और अगर इंच टेप से नाप के देखें तो ये देखिए 10 से 11 इंच यहाँ से स्टार्ट करते हुए हम अपनी लेस को लगा सकते हैं। और इसमें अगर एक आध इंच ऊपर नीचे हो तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। देखिए कुछ इस तरीके से इस लेस को हम लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आएगी।
तो ये देखिए इतना कपड़ा छोड़ के हम यहाँ से अपनी लेस लगाना शुरू करेंगे, लेकिन यहाँ से शुरू करना मुझे उल्टा पड़ रहा है, इसीलिए मैं इसकी दूसरी तरफ से लेस लगाऊंगी। तो देखिए इस पे ये पाइपिंग बनी हुई है, तो ये देखिए पाइपिंग ये यहाँ तक है, तो यहाँ से मैं इस लेस को लगाना शुरू करूँगी। लेकिन आपकी साड़ी पे, अगर आपकी साड़ी प्लेन है और आप नहीं समझ पा रहे कि इसे कहाँ से लगाएं, तो आप किसी दूसरी साड़ी की हेल्प ले सकते हैं जिसमें कोई बॉर्डर या लेस लगी हुई हो, तो उससे आइडिया लेके आप अपनी लेस को लगाना शुरू कर सकते हैं। ये देखिए इस तरफ से जब मैं इस लेस को इस तरीके से रख के लगाऊंगी तो ये मुझे सीधा पड़ेगा। ये इस तरीके से लगाना मेरे लिए इजी होगा। आप चाहें तो दूसरी तरफ से भी लगा सकते हैं, और मैं इसे यहीं से लगाऊंगी। और इस लेस को, क्योंकि लेस पे मेरे पास एक्स्ट्रा है, तो इस लेस को मैं थोड़ा सा आगे की तरफ से यहाँ से शुरू करके लगाऊंगी, यहाँ से। यहाँ से स्टार्ट करते वक्त देखिए हम अपने लेस को इस तरीके से रखेंगे और ये जो कपड़ा है इसे इस तरीके से अंदर की तरफ मोड़ देंगे और फिर यहाँ पे रखते हुए अपने लेस को लगाना स्टार्ट करेंगे।
ये देखिए, इस तरीके से इसके साथ साथ रखते हुए हम यहाँ सिलाई लगाएंगे और जो यहाँ वाली सिलाई हमारी लगेगी उसके लिए हम सिंगल फुट का यूज़ करेंगे, उसके लिए हम फुट चेंज कर देंगे। क्योंकि देखिए ये जो पर्ल्स हैं इन पे ये फुट चढ़ेगा, मतलब जब हम सिलाई लगाएंगे तो फुट इस पे चढ़ेगा और कपड़ा खिसकेगा ही नहीं, मतलब सिलाई नहीं लगेगी, कपड़ा आगे पीछे की तरफ सरकेगा ही नहीं। इसीलिए ये दूसरी सिलाई, मतलब जो किनारे पे हम सिलाई लगाएंगे उसके लिए हमें मशीन का फुट चेंज करना पड़ेगा। तो अभी के लिए पहले ये वाली सिलाई हम लगा लेते हैं जो इन पर्ल से दूर है, जो सिर्फ लेस को दबाने का काम करेगी, लेस और साड़ी को ज्वाइन करने का काम करेगी। यहाँ देखिए किनारे पे ये सिलाई आएगी। तो इस तरीके से अपने पर्ल्स को इस तरीके से पुश करते हुए हम ये सिलाई लगाएंगे। बस इसी तरीके से जहाँ तक ये लेस हमें चाहिए वहाँ तक हम लगा लेंगे। और यहाँ देखिए ये पाइपिंग मेरी साड़ी में यहीं तक है, लेकिन ये एड़े के पास आने से पहले ही ख़त्म हो जा रही है, यानी कि जो हम साड़ी में चुन्नट डालते हैं ना आगे प्लीट्स, वहीं तक आएगी, लेकिन जो पीछे एड़ी वाला हिस्सा है वहाँ पे ये पाइपिंग ख़त्म है, लेकिन वो अच्छा नहीं लगता तो इसको मैं पीछे तक पूरा कंटिन्यू करूँगी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था आपको। तो ये देखिए ये यहाँ लास्ट में भी मैंने इसे फोल्ड कर लिया है, इस लेस को इस तरीके से लेस लग गई है। और अब हम क्या करेंगे, देखिए अभी ये लेस इस तरीके से आ रही है, आपके पास सिंगल फुट नहीं है तो एक पल के लिए आप चाहें तो इसे ऐसे छोड़ सकते हैं, लेकिन देखिए करने को तो एक ही सिलाई में काम चल जाएगा, लेकिन उसमें उतनी फिनिशिंग नहीं आती, क्योंकि देखिए ये सिलाई ने इस कपड़े को दबा दिया और यहाँ वाली सिलाई लेस को अच्छी तरह से दबा देगी, तो दोनों में से एक सिलाई से काम चल जाएगा, लेकिन वो फिनिशिंग नहीं आएगी जो हमें चाहिए। इसीलिए ये किनारे वाली सिलाई और ये दूसरी वाली सिलाई, ये दोनों ज़रूरी हैं, आप लगा लेंगे तो आपकी लेस में अच्छी फिनिशिंग दिखेगी। तो उसके लिए ये मशीन का फुट चेंज करना पड़ेगा। तो ये देखिए मैंने इसे चेंज कर लिया, ये सिंगल फुट की जो जो सिंगल फुट है वो मैंने लगा लिया है। और अब इस तरीके से देखिए किनारे किनारे पे हम ये सिलाई बहुत इजीली लगा लेंगे, जो कि डबल फुट से पॉसिबल नहीं है। पर्ल्स के अलावा कोई और लेस होगी तो वो तो आप लगा लोगे इजीली, लेकिन इस तरह की कोई भी पर्ल्स लेस नहीं लगा पाओगे आप बिना सिंगल फुट के। ये देखिए एकदम किनारे किनारे पे अच्छी फिनिशिंग से इसे सिलाई लग जाती है और पर्ल्स भी सही रहते हैं, टूटते नहीं हैं। और इसी तरीके से हम अपनी पूरी लेस को कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये दोनों साइड से दब गया, ये देखिए, और इसमें फिनिशिंग दिख रही है अब।
तो ये देखिए, मैंने अपनी पूरी साड़ी पे लेस लगा ली और इसका लुक एकदम चेंज हो गया है। आप भी इसी तरीके से कोई भी लेस लेके अपनी सिंपल सी साड़ी को एक डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं। ये देखिए, अब ये साड़ी बहुत अच्छी लग रही है। ये बीड्स बीड्स लेस कह लीजिए या pearl lace कह लीजिए, इससे आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी साड़ी पे, किसी भी आप प्लेन कपड़ा भी लेके इस तरीके से लेस लगा के एक अपनी साड़ी घर पे डिज़ाइन कर सकते हैं और इसका लुक बहुत अच्छा आता है। आपको pearl lace ये नहीं पसंद तो आप किसी चौड़े बॉर्डर का या फिर किसी और गोटे वोटे का यूज़ करके भी अच्छी साड़ी तैयार कर सकते हैं।
तो वैसे तो ये काम बहुत सिंपल था, लेकिन फिर भी आप ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, आपको कोई हेल्प मिली या नहीं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा इसी तरह की और वीडियोस के लिए। बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। Thank you and bye bye.